नमस्कार दोस्तों, Arête चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज हम जानेंगे कि मुग़ल कौन थे। तो मुग़ल जो है वह दो महान शासकों के वंशज थे, एक था तैमूर लंग और दूसरा था Genghis Khan. तैमूर लंग को लंग इसलिए कहा जाता था क्योंकि वो एक पैर से लंगड़ा था और पैर घसीट कर चलता था। तो ये जो दो शासक जिनके ये वंशज थे, उसमें माता की तरफ से ये Genghis Khan, जो कि चीन और मध्य एशिया के कुछ भागों पर राज करता था, उसके उत्तराधिकारी थे। और तैमूर लंग वे पिता की तरफ से और वे ईरान, इराक और तुर्की तुर्की के शासक थे और तैमूर के वंशज थे। तो मुग़ल तैमूर के वंशज होने पर गर्व करते थे क्योंकि उनके पूर्वज तैमूर ने सन तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। दोनों का उद्देश्य क्या था, आइए जानते हैं। तैमूर लंग और Genghis Khan दोनों ने भारत पर आक्रमण किया, लेकिन Genghis Khan केवल सिंधु नदी तक आया और वहीं से वापस चला गया, जबकि तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण किया और काफ़ी लूटपाट की। तो सबसे पहले जानते हैं Genghis Khan के बारे में। तो Genghis Khan जो है वह मंगोलिया का था और मंगोल शासक था और उसने यायावर जो जाति थी, जो कि खासकर घुमक्कड़ और खानाबदोश जनजाति थी, उसको एकजुट किया और उसका सेनापति बन गया और शासक करने लगा उन लोगों पर। और वह बहुत ही क्रूर और निर्दयी शासक था। नरसंहार भी उसने बहुत किए थे, बहुत लोगों को उन्होंने मारा था। इसका जो प्रारंभिक नाम था Genghis Khan का, वह तेमुजिन था। तो Genghis Khan ने जब ईरान पर आक्रमण कर दिया तो ईरान का जो राजा था, उसका जो उत्तर उत्तराधिकारी था जलालुद्दीन मगवारनी, वो सिंधु नदी के तट तक पहुंचा। उसने इल्तुतमिश से शरण मांगी दिल्ली में, लेकिन इल्तुतमिश ने Genghis Khan के डर से उसे शरण देने से मना कर दिया। यह देखकर Genghis Khan ने दिल्ली पर आक्रमण नहीं किया क्योंकि इल्तुतमिश ने अपनी हार मान ली थी और Genghis Khan वहीं से वापस मंगोलिया लौट गया और एक बहुत बड़ा युद्ध होने से टल गया। देखते हैं तैमूर लंग के बारे में। तो जो तैमूर लंग थे, उसने तेरह सौ अट्ठानवे में भारत पर आक्रमण कर दिया। उस समय दिल्ली का दिल्ली सल्तनत पर अयोग्य शासक महमूद तुगलक था और महमूद तुगलक और उसका भाई जो था नुसरत शाह तुगलक, दोनों ही दोनों ने उसके साथ युद्ध किया, लेकिन बीच में ही युद्ध छोड़ करके दोनों भाग गए। पंद्रह दिन तक चंग तैमूर लंग ने उनका उनकी राह देखी, दिल्ली में काफ़ी लूटपाट की। फिर उसने खिज्र खां को वहाँ का राज्यपाल घोषित कर दिया और खुद सारा सामान लूट करके उज्बेकिस्तान की ओर लौट गया।
आगे जाकर खिज्र खान ने सैयद वंश की स्थापना की। तो देखा जाए तो दोनों ही तैमूर लंग और Genghis Khan दोनों ही चोर डकैत थे और उनका काम ही चोरी करना, लूटपाट करना यही था। Genghis Khan जो कि बहुत ही निर्दयी था, लेकिन निर्दयी होने के साथ साथ वह बेहद अनुशासित, शक्तिशाली और चतुर मंगोलियन शासक था, जिसने अपनी रणनीति और कुशलता के चलते 1206 से लेकर 1227 के बीच यूरोप और एशिया के ज़्यादातर हिस्सों को जीत लिया था और मंगोल साम्राज्य का विस्तार किया था। अपने जीवन का अधिकांश भाग युद्ध में व्यतीत करने के बाद सन 1227 में उसकी मृत्यु हो गई। उसके आखिरी शब्द थे कि मैं पूरी दुनिया फतह करना चाहता था, लेकिन एक उम्र उसके लिए कम थी। उसकी इच्छा थी कि मरने के बाद उसे कहाँ दफनाया गया यह किसी को भी पता न चले, इसलिए दफनाने वाले सारे सैनिकों को मार दिया गया था। आज भी चंगेज खान की कब्र की तलाश जारी है। तो चंगेज खान की मृत्यु सन 1227 में हुई थी और जो तैमूर लंग है उसकी जो मृत्यु है वो 1405 में हुई थी और साधारण बुखार से हुई थी और उसे उज्बेकिस्तान के समरकंद में मौजूद बाग गुर ए आमिर में दफन किया गया था। तो ये थी जानकारी मुग़ल कौन थे इससे संबंधित। अगले वीडियो में हम नए विषय के साथ आएँगे, तब तक के लिए नमस्कार। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।